तीन दिन पहले himachal pradesh के मुख्यमंत्री ठाकुर सुखविंदर सिंह सुक्खू ने विधानसभा सत्र के दौरान प्रदेश की खराब वित्तीय स्थिति का हवाला देकर खुद मंत्री और सीपीएस का वेतन भत्ते दो महीने रोकने का ऐलान किया था, जिसको लेकर काफी बवाल हुआ। लेकिन अब मुख्यमंत्री सुखविंदर सिंह सुक्खू ने अपने बयान से पलटते हुए कहा कि himachal pradesh में कोई आर्थिक संकट नहीं है, बल्कि अनुशासन और सुधारात्मक कदम के चलते उन्होंने अपना मंत्री और सीपीएस के वेतन भत्ते रोकने का फैसला लिया था, जिसका राजनीतिकरण किया जा रहा है। मुख्यमंत्री सुखविंदर सिंह सुक्खू ने शिमला में Gaiety theatre the Marts university प्रदर्शनी के शुभारंभ के दौरान कहा। उन्होंने कहा कि himachal pradesh को आत्मनिर्भर और समृद्ध राज्य बनाने के लिए सरकार सुधारात्मक कदम उठा रही है। जब सुधार किए जाते हैं तो इस तरह के फैसलों से थोड़े समय के लिए रुकावटें आती हैं। इसका अर्थ ये नहीं कि प्रदेश में आर्थिक संकट है। हम व्यवस्थित ढंग से वित्तीय व्यवस्था को ठीक कर रहे हैं। वहीं गेटी थिएटर में international centre of the Roerichs of international Roerich memorial trust के सौजन्य से 25 सितंबर तक चलने वाली the March university प्रदर्शनी को लेकर मुख्यमंत्री ने कहा कि निकोलस रोरिक का भारत और himachal pradesh से गहरा प्रेम था। रोरिक भारत आजाद होने से पहले 1928 में हिमाचल के नगर कुल्लू आए थे। उन्होंने कुल्लू को अपना घर माना। हिमाचल की संस्कृति से वो प्रेम करते थे। उन्होंने अपनी पेंटिंग से हिमालयन का व्याख्यान किया था। भारत और रूस में मित्रता पुरानी है और विपदा में दोनों देशों में हमेशा एक साथ दूसरे का साथ दिया है। रोरिक ट्रस्ट को मजबूत करने के लिए सरकार हर संभव मदद करेगी।
वो प्री इंडिपेंडेंस himachal pradesh में आए, देश में आए। 1928 में वो नगर में अपने आप को उन्होंने अपनी रिहाइश को बनाया। उनका जो अटूट प्रेम था, वो जो इंडियन कल्चर है, हिंदू संस्कृति है, उस संस्कृति के प्रति था। वो एक राइटर थे, पेंटर थे और जितने भी सेंट्रल एशिया की देश थे उन सब जगह जाने के बाद जब यातायात के इतने बड़े साधन नहीं हुआ, हुआ करते थे। आप देखिए उनकी लगनशीलता देखिए कि सारी जगह गए वो और अपनी पेंटिंग से उन्होंने हिमालय का व्याख्यान किया। किस तरह से वो उस समय आए, 1928 में मनाली में किन रास्तों से, खच्चरों से, घोड़ों से होते हुए आए। रशिया से चले, एक संपन्न परिवार से थे, फादर उनके एडवोकेट वकील थे, माता एक व्यापारिक फैमिली परिवार से थी। निकले, उनके बच्चों ने यहाँ इंडिया में शादी की। फेमस हीरोइन देविका रानी जी से उनकी बेटे की उनकी मैरिज हुई। और ये हिमाचल के लिए सौभाग्य की बात है कि उनके, उन्होंने हिमाचल के कुल्लू के नगर को अपना घर माना और एक संदेश अपनी पेंटिंग के माध्यम से उन्होंने पूरे विदेश और पूरे देश में देने की कोशिश की है। एक महान पेंटर थे और एक महान दार्शनिक थे। हम उनको आज इस प्रदर्शनी पर मैं उनके जो उस समय उन्होंने जो पेंट किया है उसको देखने के लिए आया हूँ और उसका उद्घाटन करने के लिए आया हूँ।
सर हम इनके लोगों।
चीज़ कहना चाहता हूँ, मैं जो भी काम कर रहा हूँ वो 2027 में himachal pradesh आत्मनिर्भर कैसे बने और 2032 में himachal pradesh हिंदुस्तान का सबसे समृद्धशाली और अमीर राज्य बने। मेरी आप पहले दिन से स्टेटमेंट रखो, ऐसे नहीं, ऐसा नहीं है, ये रिफॉर्म है। अगर हमने दो महीने की सैलरी को प्रति रोक लगाई है तो इसलिए लगाई है कि हम सब लोगों को, समाज के सभी वर्गों को ये सोचना है कि हमें आने वाले समय में अपने आप को डिसिप्लिन करना है, अनुशासित करना है। ये एक ऐसी व्यवस्था चालीस साल से चल रही है जिसमें सुधार करने की जरूरत है और मैं सुधार कर रहा हूँ। और आपको मैं बताना चाहता हूँ, इस सुधार से हमारी अर्थव्यवस्था में बहुत तेज़ी से सुधार हो रहा है। और ये जो कर्जा बोलते हैं पचासी हज़ार करोड़ रुपए का कर्जा, तो इनके समय था दस हज़ार करोड़ की लाइबिलिटी भी थी। हमने तो कर्मचारियों को सात प्रतिशत की डीए की किश्त भी दी है, चार प्रतिशत इस बजट में, तीन, तीन प्रतिशत और दी है। लेकिन अभी हमारी अर्थव्यवस्था तेजी पकड़ रही है, इसमें थोड़ी सी भी रुकावट आती है तो वो थोड़ा सा हमारा जो अर्थव्यवस्था में जो तेजी आई है उसमें कमी आएगी। तो मेरा यह मानना है कि इस प्रकार चर्चा करने की पता नहीं क्या हो गया है, ऐसा कुछ नहीं है। ये सुधारात्मक कदम जब उठाते हैं तो इस प्रकार की स्थिति आती है। और मैं आपको कहना चाहता हूँ कि हमने जो वादे किए वो भी पूरा कर रहे हैं। अब चौदह चौदह प्रकार की सब्सिडी दी है। अब कई लोगों ने फ़ोन करके बोला कि हम अपनी बिजली की सब्सिडी को छोड़ना चाहते हैं क्योंकि हम दस-दस लाख रुपया इनकम टैक्स देते हैं। कई लोग बोलते हैं कि हम मुफ्त का पानी नहीं पीना चाहते पर हमें पानी अच्छा दीजिए। फैसले कर रहे हैं और फैसले करके आगे बढ़ रहे हैं। तो इस प्रकार बोलना कि फाइनेंशियल क्राइसिस है, ऐसा कोई बात नहीं है। और मैं आपको स्पष्ट कहना चाहता हूँ, ये अपने आप को डिसिप्लिन करने के लिए एक, अ, हमने किया है। और जो खर्चे हैं वो खर्चे भी करने पड़ते हैं। अगर हम खर्चे नहीं करेंगे तो कैपिटल एक्सपेंडिचर ही नहीं होगा। अब जैसे बिल्डिंगों की रिस्टोरेशंस है, रोड्स रिस्टोरेशंस है, ये सब खर्चे में, और हमें टारगेट दिया होता है कि इतने हज़ार करोड़ इस साल हमें छः हज़ार करोड़ खर्च करना है। मुझे नहीं लगता कि छः हज़ार करोड़ हम खर्च कर पाएंगे। पिछली बार भी बीजेपी तो कभी खर्च करेंगे थे, पर हम स्पीड कर रहे हैं, तो उससे भी इकॉनमी को बूस्ट मिलता है और हमारा रेवेन्यू बहुत तेज़ी से बढ़ रहा है। और मुझे खुशी है कि जो हम सुधार कर रहे हैं और जो हम थोड़े बहुत कड़े फैसलों का असर होता है। मेरा सभी वर्गों के, समाज के सभी वर्गों से अनुरोध है कि सरकारी कर्मचारी जहाँ हैं वहाँ किसान भी है, बागवान भी है, मजदूर भी है, महिलाएं भी है, आम लोग भी है। इन सबको अगर अपने क्वालिटी एजुकेशन देनी है, क्वालिटी वाटर देना है, क्वालिटी इलेक्ट्रिसिटी देनी है और क्वालिटी हेल्थ देनी है। हेल्थ सिस्टम आपका चरमरा गया, शिक्षा आपकी चरमरा गई, हमें तो उन्नीस महीने हुए। अब इन सब चीज़ों के लिए पैसे की ज़रूरत है और हम पैसा खर्च कर रहे हैं, उसमें सुधार कर रहे हैं और रिफॉर्म्स हो रहे हैं, तो इस प्रकार की कोई स्थिति नहीं है। अब जैसे कि हमारे जो सरकारी कर्मचारी की सैलरी है वो मिलनी है, पेंशन वालों को पेंशन भी मिलनी है, तो पचहत्तर साल से ऊपर का एरियर जब हमने अट्ठाईस हज़ार परिवारों को दे दिया तो और परिवारों को भी मिलेगा। तो थोड़ा सब प्रकार से सुधार है। थोड़ा
केंद्र से सर कोई मदद मिली है?
केंद्र से तो हमारे अधिकार है, केंद्र से तो हम केंद्र अधिकार लेना चाह रहे हैं। बानवे सौ करोड़ रुपया हमारा एन पी ए का, एन पी एस का है और तिरानवे सौ करोड़ रुपया हमारा पी डी एन ए का जो मिलना है कब देते हैं, और तरतालीस सौ करोड़ रुपया हमारा बी बी एम बी से शेयर है जो कि सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि himachal pradesh को दो, उसकी ग्यारह सितंबर को भी मेरे ख्याल कोर्ट में केस लगा दिया।
सर आपको लगता है इसमें राजनीति कर रहे हैं?
इसमें जिसमें बिल्कुल भारतीय जनता पार्टी यहाँ की राजनीति कर रही है। कभी बोलते कि हमारे मकानों की ड्रोन से स्पाइंग कर रहे हैं, झूठ वो बोल रहे हैं कि हम बोल रहे हैं। कभी बोलते कि शराब के ठेकों की नीलामी हुई उसमें ऐसा हो गया, उल्टा सीधी बयानबाजी कर रहे हैं। पढ़ के आना चाहिए उनको और थोड़ा स्टडी करके आना चाहिए। धन्यवाद।